नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अभी हम बात करने वाले हैं कल के मुकाबले के बारे में जो कि खेला जाने वाला है RCB vs KKR के बीच में। मतलब मैच रहेगा Kolkata Knight Riders versus Bangalore Royal Challengers के बीच। आईपीएल 2021 का दोस्तों थर्टीएथ मुकाबला है। देखिए तीस मुकाबले हो रहे हैं कल कंप्लीट, मतलब आधे से ज़्यादा आईपीएल अभी ख़त्म होते आया है दोस्तों। तो कल का मुकाबला काफ़ी अच्छा मुकाबला देखने मिल सकता है दोस्तों। जैसे कि आरसीबी को पॉइंट्स टेबल टॉप करने की एक चांस रहेगा, वही केकेआर को अपनी जो प्लेऑफ्स की दौड़ है दोस्तों वो बचानी है, तो कल जीतना ज़रूरी है, नहीं तो उनके लिए प्लेऑफ्स मुश्किल हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों कल के मुकाबले के वेन्यू के बारे में। ज़रूर हेड टू हेड की बात ज़रूर करेंगे क्योंकि दोनों का एक दूसरे के अगेंस्ट जो परफॉर्मेंस है दोस्तों देखना ज़रूरी है हमें। पिच रिपोर्ट जो सबसे अहम फैक्टर आजकल साबित हो रहा है उसकी भी बात करेंगे। टीम न्यूज़ अगर कुछ चेंजेस हैं टीम में या फिर कोई न्यूज़ है तो ज़रूर उसकी बात करेंगे। टीम टीम परफॉर्मेंसेज देख लेंगे दोस्तों। आईपीएल में अभी तक कैसे है, कौन सा रैंक पे कौन सी टीम चल रही है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। और प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की भी बात करेंगे, हॉट पिक्स भी ज़रूर देखेंगे और हाई परफॉर्मेंसेस ज़रूर देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट कर दूं आपको कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि मेरे ये जो अच्छे अच्छे प्रेडिक्शंस है आप तक पहुंचते रहे, कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। Telegram का भी चैनल बन चुका है दोस्तों, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए ताकि जो रन टाइम अपडेट्स है, जैसे कि आज केएल राहुल का अपडेट था वो मैं आप तक पहुंचा दूं, क्योंकि वो भी ज़रूरी रहता है। जो दोस्तों अभी जो मैं टीम दिखाता हूँ हो सकता है कि कल उसमें एक आध चेंज मिल जाए, तो वो भी तो है। रन टाइम मुझे चेंज आपको दिखाना पड़ता है कि इस के जगह हम किसको शामिल कर सकते हैं, कौन बेटर हो सकता है। तो चलिए परफॉर्मेंसेस की बात की जाए तो मैं आपको आज के परफॉर्मेंस दिखा रहा हूँ। देखिए ये पहली टीम मैंने दी थी आपको, ठीक है, जो पहली टीम जो अभी जो मैच चल रही है, सॉरी दूसरी टीम की बात कर रहा हूँ, कौन है देखिए कप्तान मैंने आपको बताया था मयंक अग्रवाल। मल्टीपल टीम्स देता हूँ दोस्तों, सबसे अच्छी टीम जो है मैं बता रहा हूँ आपको। मयंक अग्रवाल को हमने कप्तान बताया था क्योंकि मैंने पहले लोकेश राहुल को किया था और जैसे कि run time Lokesh Rahul change हो गए, आज नहीं खेले कुछ बीमारी की वजह से, तो मैंने आपको बताया था कि उनकी जगह आप मयंक अग्रवाल को शामिल कीजिए, वो कप्तान के लिए आपके लिए बेटर ऑप्शन है। तो देखो इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, ऋषभ पंत का बैटिंग आना है, अक्षर पटेल ने विकेट लिया दोस्तों, दीपक हुडा ठीक है बैटिंग में नहीं चल पाए, मैं भी बॉलिंग में कुछ अच्छा कर दे, धवन अच्छा अच्छा खेल रहे हैं दोस्तों, अशौ अच्छा खेल रहे हैं, मलान ने भी 26 रन किए, तो उन्होंने भी अच्छे स्कोर पॉइंट हमें ज़रूर दिए दोस्तों। आवेश खान को मैंने वाइस कैप्टन किया था, हालांकि मुझे एक्सपेक्टेड था एटलीस्ट दो या तीन विकेट लेगा वो, बट आवेश ने आज एक ही विकेट लिया दोस्तों। रबाड़ा देखिए, हमने रबाड़ा को भी शामिल किया था, आवेश खान को भी किया था, रबाड़ा ने तीन विकेट चटकाए। हरप्रीत ब्रार जिन्होंने चार पांच रन बैटिंग में बनाए और अभी गेंदबाजी करने वाले हैं। मोहम्मद शमी भी दोस्तों आपको आपको पता ही है कि अच्छे प्लेयर है, अच्छा कर सकते हैं, जिनकी बॉलिंग अभी चल रही है, मेरे ख्याल से विकेट तो नहीं मिला अभी तक, बट दोस्तों उनकी बॉलिंग के अभी ओवर्स बाकी है, ज़रूर विकेट ज़रूर चटकाएंगे। तो देखिए कितना अच्छा रहा है टीम। कप्तान देखिए, कप्तान ने 99 रन्स किए, तो अराउंड मेरे ख्याल से 150 के ऊपर ही पॉइंट्स, 150 नहीं सॉरी 250 के आसपास उन्होंने पॉइंट्स दिए हैं। क्योंकि दोस्तों ये जो है मैंने स्क्रीनशॉट आपको जो भेजा था Telegram पे उसका है, तो इसी वजह से यहाँ पे मेरे पास पॉइंट्स नहीं है, आ, मैं मेरे टीम्स का पॉइंट्स नहीं लिया हुआ अभी, ठीक है, क्योंकि मैच चल रहा है अभी। तो देखिए दोस्तों कितना अच्छा रहा है ये टीम, तो इसी वजह से बता रहा हूँ दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिए, क्योंकि मैं चेंजेस भी क्या एक्सपेक्टेड है वो आपको बताता हूँ। वीडियो को कंप्लीट देखिए और Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिए ताकि मैं वहाँ पे आपको रन टाइम अपडेट्स प्रोवाइड कर सकूँ। तो ठीक है दोस्तों, दूसरी मैच जो पहली मैच थी उसकी बात दिखाता हूँ। अभी देखिए मेरे कप्तान जो थे मैंने बेरिस्टो लगाए, जिन्होंने ठीक है ज़्यादा अच्छे पॉइंट्स दिए नहीं, सॉरी एक मिनट नीचे आ गए। तो ठीक है दोस्तों, हाँ यहाँ पे देखते ये देखिए कप्तान लगाए थे मैंने बेरिस्टो, जिन्होंने अच्छा किया है दोस्तों, 92 पॉइंट्स उन्होंने भी दिए। ऑफ कोर्स अगर बटलर कप्तान रहते थे इस टीम में तो बहुत अच्छा परफॉर्म करते थे, बट आज बेरिस्टो ने भी अच्छी पॉइंट्स दिए। वाइस कप्तान देखिए मैंने किसको बोला था आपको, मॉरिस को। एक टीम में मैंने बटलर को जरूर कप्तान कहा था दोस्तों, बट वहां पे मेरे वाइस कैप्टन विलियमसन थे, तो वो एक कॉम्बिनेशन बना था। बटलर ने वहां पे बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बट ये टीम ज़्यादा अच्छी रही, क्योंकि देखिए यहाँ पे मेरे पास सब कुछ था, बेरिस्टो थे, then Chris Morris थे, विलियमसन, पांडे जी अच्छा खेले, पांडे जी थे, सैमसन अच्छा खेला, सैमसन थे। देन देखिए यहाँ पे रशीद खान ने विकेट ली, साकरिया आज नहीं कर पाए कुछ ज़्यादा, बट ज़्यादातर लोगों ने उनको लिया था। मुस्तफिजुर देखिए यहाँ पे ये भी एक फैक्टर है, मुस्तफिजुर भी हमारे पास थे। भुवनेश्वर ने भी बॉलिंग में कुछ नहीं ज़्यादा कर पाए, बैटिंग में चौदह पंद्रह रन बना दिए। तो मतलब देखिए पॉइंट्स अगर देखेंगे दोस्तों तो पॉइंट्स काफ़ी अच्छे मिले सबसे हमें, तो ये भी टीम काफ़ी अच्छा रहा दोस्तों। इसी वजह से कहता हूँ कि चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि कुछ चीज़ें जो चेंजेस है, ओके ठीक है, आपको इसको नहीं लेना तो किसको लेना चाहिए वो भी मैं आपको इसमें ही बताता हूँ। तो वीडियो को जरूर अंत तक देखें दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ठीक है, चलिए आ, कल के मैच की बात करते हैं, शुरू करते हैं वेन्यू से। तो कल है दोस्तों नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद, मतलब अभी जहाँ पे मैच चल रहा है, अभी जो डीसी का मैच चल रहा है वो भी वहीं पे खेला जा रहा है, वेन्यू सेम ही है अहमदाबाद का। अगर पिच की देखा जाए तो पिच की कंडीशन सेम ही रहेगी, ज़्यादा बैटिंग बॉलिंग को सपोर्ट नहीं करने वाला। एवरेज पिच रहेगा दोस्तों 160 170 एक एवरेज स्कोर है। तो देखिए एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको 157 है, मतलब 160 के पार अगर जाते फर्स्ट इनिंग में तो अच्छा डिफेंडेबल टारगेट माना जाएगा दोस्तों। तो इसी वजह से मेरे ख्याल से हमें बैटिंग, बॉलिंग और ऑलराउंडर अच्छे से लेने होंगे, कॉम्बिनेशन अच्छा करना होगा जो कि हमारे लिए विनिंग करा सके। तो अगर एवरेज फर्स्ट इनिंग देखिए 157 है, फोर मैचेस इन आईपीएल, पिछले जो चार मैचेस खेले गए उसके हिसाब से मैंने बताया। तो चेसिंग टीम का कैसे दो जीते दो हारे, तो मतलब यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि बैट फर्स्ट करने वाला जीत रहा है या बैट सेकंड वाला, बट चेसिंग टीम दोस्तों ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रही है जो चेस कर रही है, क्योंकि उनको एक टारगेट मिल जाता है। स्लो पिच है दोस्तों, जो फर्स्ट बैटिंग करता है वो जितने ज़्यादा रन बनाना सकता है बनाना चाहता है, तो इसी वजह से थोड़ा जल्दबाजी उनको करनी पड़ती है। बट चेस जो करता है दोस्तों उनको एक टारगेट सेट रहता है, तो उनको पता है कि मुझे जल्दी जल्दी बल्लेबाजी करना है या फिर मेरे गेंदबाजों ने अच्छा काम किया 150 तक ही रोक लिया है, तो इसी वजह से सेकेंड इनिंग में जो बैटिंग कर रहा है वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हेड टू हेड की तरफ। तो KKR versus RCB head to head, तो अभी तक 27 मैचेस खेले दोस्तों दोनों ने, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए ये वाला सेक्शन की बात अभी कर रहे हैं। तो 27 मैचेस खेले जिसमें से रॉयल चैलेंजर बैंगलोर 13 बार जीता है, जबकि केकेआर ने उनको उनसे ज़्यादा बार बीट किया है, मतलब 14 बार बीट किया है, 13 वर्सेस 14 27 में से। तो केकेआर एक मैच से आगे है, बट कांटे की टक्कर है दोस्तों, क्योंकि आरसीबी भी अच्छा बहुत अच्छा खेल रही है इस बार। केकेआर का परफॉर्मेंस अभी तक सो सो ही है, कुछ ज़्यादा नहीं है, बट जैसे कि सबको पता है टीम काफ़ी तगड़ी है दोस्तों, आ, कोई भरोसा नहीं, कुछ भी कर सकती है। तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और कोलकाता नाइट राइडर्स काफ़ी बड़ा मुकाबला होने वाला है कल दोस्तों। तो आगे देखते हैं कि जो टीम परफॉर्मेंस है आईपीएल में अभी दोनों टीम्स के कैसे रहे। तो देखिए केकेआर से शुरू करते हैं। तो केकेआर ने फर्स्ट मैच जीता, दूसरा हारा, तीसरा हारा, चौथा हारा, पांचवा हारे और देन सिक्स जीते, फिर से एक हारे, मतलब win loss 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 win loss. तो कितने मैचेस हो गए? सात मैचेस हो गए। सात मैचेस में से कितने जीते? ओनली टू, हारे कितने? फाइव। मतलब बहुत खराब प्रदर्शन मैं कहूँगा दोस्तों, खराब प्रदर्शन रहा है। प्लेऑफ्स की दौड़ में अगर बना रहना है उनको तो बहुत ज़्यादा मैचेस जीतने हैं, लगातार मैचेस जीतने होंगे उनको, तो प्लेऑफ्स में तभी जगह बना पाएंगे। अगर बात की जाए वही बेंगलोर की, तो देखिए विन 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 विन, मतलब लगातार चार विन लेके आए थे, फिर फर्स्ट लॉस मिला उनको, किसने आ रहा है? सीएसके ने आ रहा है। उसके बाद फिर से एक मैच जीते और फिर से एक मैच हारे, तो इनका केकेआर की उल्टा है दोस्तों। सात मैचेस खेले, पांच मैचेस जीते और सिर्फ दो मैचेस में हारे, और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है दोस्तों, टीम काफ़ी बढ़िया कर रही है। तो देखिए यहाँ पे पॉइंट्स टेबल में आपको दिखा रहा हूँ कहाँ पे आरसीबी और केकेआर। तो देखिए आरसीबी सात मैचेस में से पांच जीती, दो हारी, इसी वजह से है थर्ड रैंक पे, ठीक है। आज डीसी का जो भी रिजल्ट निकलता है उसके हिसाब से मे भी रैंकिंग चेंज भी हो सकती है। और आगे देखा जाए तो केकेआर कहाँ पे? सेवेंथ रैंक पे, सात में से सिर्फ दो जीती है, पांच हारी है, तो उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं दोस्तों, इस वजह से सेकंड लास्ट पोजीशन पे केकेआर अभी तक बैठी है सातवें पोजीशन पे बैठी है दोस्तों। तो चलिए हाई परफॉर्मेंस की बात करते हैं अभी दोनों टीम्स की तरफ से कौन कौन हमारे हॉट पिक्स हाई परफॉर्मेंस जो भी है मैच विनर, सबकी बात हम जरूर करेंगे। तो नीतीश राणा आए, पहले दो मैच काफ़ी बेटर परफॉर्म किया, बट हर साल की तरह पहले कुछ मैचेस अच्छा परफॉर्म करते हैं, उसके बाद पता नहीं उनको क्या हो जाता है और फिर से आउट ऑफ फॉर्म चले जाते हैं। तो अभी दो तीन मैचेस से मेरे ख्याल से पिछले दो मैचेस से उनके बल्ले से ज़्यादा रन नहीं आए दोस्तों, पर एक में अस्सी एक में फिफ्टी सेवन अच्छे रन बनाए थे, तो फॉर्म में है ये नज़र आया था दोस्तों, बट फिर से एक दो मैचेस में से आउट ऑफ टच चले गए। अगर त्रिपाठी की बात की जाए तो सबसे अच्छा ये निकल के आ रहे हैं दोस्तों केकेआर के लिए, काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, एक प्रॉमिसिंग बैटिंग कर रहे हैं। देखिए अस्सी एक बार बनाए, then fifty three, thirty six, forty one, तो आ, सात मैचेस में से पांच बार अराउंड पांच बार वो थर्टी क्रॉस किए दोस्तों, तो उनका परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर है। शुभमन गिल पिछले मैच में अच्छा खेले, फोर्टी थ्री बनाए, एक बार थर्टी थ्री बनाए, बट अभी भी अपने नाम के हिसाब से बैटिंग नहीं कर पाए हैं। अभी भी थोड़ा सा उनमें कॉन्फिडेंस की कमी नजर आ रही है दोस्तों, पर पिछले फोर्टी थ्री रन ने उन्हें काफ़ी हेल्प की होगी अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाने में। अंद्रे रसेल है दोस्तों अभी फॉर्म में आ चुके हैं, काफ़ी अभी हो गई है बॉलर्स को दिक्कत होने ही वाली है अभी अगले पूरे सीजन में। तो thirty one, fifty four, forty five अच्छा रन कर रहे दोस्तों और अच्छा स्ट्राइक रेट से भी कर रहे। कार्तिक भी आ चुके हैं फॉर्म में, बट उनको ज़्यादा चांसेस अभी मिल नहीं रहे, थोड़ा नीचे बैटिंग के लिए आते। पैट कमिंस ने एक अच्छी पारी खेली थी, कप्तान साहब जो मॉर्गन है एक ही पारी अभी तक वो भी अच्छी खेल पाए, वो भी टच में फिर से आज लगे थे, बट पिछले मैच में फिर से फेल हुए। तो ठीक है, बॉलिंग में देखते हैं केकेआर की तरफ से कौन कौन क्या कर रहा है। प्रसिद्ध कृष्णा ने दो बार अच्छी गेंदबाजी की, दो विकेट तीन विकेट। कमिंस अच्छी गेंदबाजी करे दोस्तों, पिछले मैच में भले ही तीन विकेट ली, बट अराउंड जब ज़रूरत थी तब विकेट नहीं चटका पाए थे। एंड एंड में मेरे ख्याल से मैच हार ही चुके थे, उसके बाद उनको विकेट्स मिली, बट वो तो काउंट होती है दोस्तों क्योंकि हमें उसके पॉइंट्स मिलते हैं। तो दो दो तीन ऐसे तीन चार मैचेस में उनका अच्छा परफॉर्मेंस रहा। रसेल को अभी ज़्यादा गेंदबाजी क्यों नहीं दे रहे पता नहीं, बट एक बार उन्होंने पाँच विकेट का हॉल लिया था। चक्रवर्ती अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों, दो दो विकेट दो बार ले चुके हैं, और नरीन ने एक ही बार दो विकेट लिया, उनका परफॉर्मेंस सो सो है दोस्तों, इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है नरीन का इस साल। तो चलिए बैंगलोर की बात करते हैं, बैंगलोर की तरफ से कौन कैसा परफॉर्म कर रहा है, कितना अच्छा परफॉर्म किसने किया है। तो विराट कोहली ऑफकोर्स कप्तान है, सबसे पहले उनका आएगा। सबसे अच्छी बैटिंग तो वो नहीं कर रहे हैं दोस्तों, बट अच्छी बैटिंग है, टच में है, बट बड़ी पा, बड़ी पारी सिर्फ एक आई है, बाकी थर्टी फोर्टीज़ में खेल रहे हैं। Thirty three, thirty three, seventy two, thirty five, मतलब देखिए बड़ी पारी सेवेंटी टू वाली आई थी जो विनिंग नॉक था जब पडिक्कल ने सेंचुरी लगाई थी तब का है, बट ए उसके बाद भी थर्टी क्रॉस करते और आउट हो रहे दोस्तों, मतलब सेट होके बड़ी पारी नहीं खेल पा रहे। मैक्सवेल पहले तीन चार मैच काफ़ी बेटर परफॉर्म किए दोस्तों, बहुत अच्छा परफॉर्म किए, लगा कि आर आरसीबी इस बार जिताएंगी वो मैक्सवेल आ गए, अभी एबीडी आ गए, कोहली आ गए, तो फिर आरसीबी का पक्का है। बट उसके बाद मैक्सवेल का परफॉर्मेंस अभी दो मैचेस से डाउन है दोस्तों। एबीडी कभी भी फॉर्म में रहते हैं, उनका दिक्कत ही नहीं है, ज़रूरत पड़ने पे ज़रूर काम आते हैं टीम के। और उन्होंने भी 45, 76, 75 तीन पारी खेली अच्छी। देवदत्त पडिक्कल अच्छी फॉर्म में है दोस्तों, उन्होंने सेंचुरी भी लगा दी एक, पिछले मैच में ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाए बट अच्छा खेल रहे हैं दोस्तों, टच में है प्लेयर वो। रजत पाटीदार अभी आए दो मैच में थर्टी क्रॉस की पिछले दोनों मैच में, और थोड़ा सा स्ट्राइक रेट का इशू है इनका, बट दोस्तों कैसे कि नए प्लेयर है, थोड़ा सा टाइम तो आरसीबी ने उनको देना चाहिए अगर स्ट्राइक रेट सुधारना है, क्योंकि रन बना रहे हैं दोस्तों। एटलीस्ट पहले दो मैचेस में फेल थे, उसके बाद दो मैचेस में रन तो बनाए उन्होंने, स्ट्राइक रेट भी आ जाएगा। पिछले मैच में सरप्राइजिंगली हर्षल पटेल को विकेट नहीं मिला था, बट उन्होंने बल्ले से कमाल दिखाया था, सिर्फ तेरह गेंदों में थर्टी वन ठोक दिए थे दोस्तों। तब तक मैच हार चुके थे आरसीबी, बट ठीक है, बैटिंग उन्होंने आती है, उनको पता है, ऑलराउंडर है दोस्तों अराउंड, तो बैटिंग करके दिखाई। तो चलिए बॉलिंग में कौन सबसे बेटर कर रहा है, हर्षल पटेल। देखिए पाँच दो दो तीन तीन सात मैचेस में से पाँच मैचेस में इतना अच्छा प्रदर्शन उनका रहा है। पिछले मैच में विकेट लेस रहे थे और एक मैच में शायद से एक ही विकेट मिला था, तो मैंने काउंट नहीं किया। मोहम्मद सिराज भी अच्छी गेंदबाजी करे, दो विकेट तीन विकेट, दो अच्छी विकेट टेकिंग उनका परफॉर्मेंस रहा है। काइल जेमिनसन जो है दोस्तों कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, विकेट ज़्यादा नहीं ले रहे, बट दो मैचेस में एक मैच में तीन विकेट, एक मैच में दो विकेट लिए थे, बाकी एक आध विकेट तो ज़रूर चटकाते हैं दोस्तों, एक आध विकेट उनको मिलता ही है। अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, कॉन्स्ट कंसिस्टेंट है अपनी गेंदबाजी में। चहल ज़्यादा अच्छी गेंदबाजी नहीं कर रहे, फॉर्म में नहीं लग रहे दोस्तों, फिर भी एक मैच में दो विकेट निकालने में वो कामयाब रहे थे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते, प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन दिखाता हूँ आपके लिए कौन रहेगा मेरे ख्याल से। तो आरसीबी की बात करते हैं दोस्तों, कोई चेंजेस मेरे ख्याल से एक्सपेक्टेड नहीं है। विराट कोहली रहेंगे, पडिक्कल रहेंगे, पाटीदार को वापस शामिल किया जाएगा मेरे ख्याल से, या फिर अगर पाटीदार को शामिल नहीं करना है तो उनके पास वॉशिंगटन सुंदर का ऑप्शन तो है ही, पर मेरे ख्याल से पाटीदार को ही शामिल किया जाएगा। वॉशिंगटन सुंदर टच में नजर नहीं आ रहे बैटिंग से, गेंदबाजी में भी सो सो ही रही है उनकी गेंदबाजी, इसी वजह से मेरे ख्याल से पाटीदार एक अच्छा ऑप्शन है जो कि थर्टी एटलीस्ट रन स्कोर कर रहे हैं। एबी डिविलियर्स रहेंगे दोस्तों, ग्लेन मैक्सवेल जरूर रहेंगे, शाहबाज अहमद को भी मेरे ख्याल से कल शामिल किया जाएगा। हर्षल पटेल, काइल जेमिनसन, मोहम्मद सिराज और युजवेंद्र चहल, ये रहेगी आरसीबी की तरफ से मेरी तरफ से प्रेडिक्ट प्रेडिक्टेड इलेवन दोस्तों, जो कि कल खेलने वाली है। तो केकेआर की प्रोबेबल इलेवन देखते हैं, शुभमन गिल, नीतीश राणा, राहुल त्रिपाठी, इनमें कोई चेंज नहीं, इयॉन मॉर्गन भी जरूर रहेंगे। सुनील नरीन को मेरे ख्याल से कल वापस चांस मिल जाएगा, या फिर फर्ग्यूसन को भी वो ट्राई कर सकते हैं, बट मुझे लगता है कि एक ऑलराउंडर की हैसियत से सुनील नरीन को ही चांस मिलेगा। दिनेश कार्तिक रहेंगे दोस्तों, आंद्रे रसेल जरूर रहेंगे, पैट कमिंस रहेंगे। देन बॉलिंग में देखिए प्रसिद्ध कृष्णा, वरुण चक्रवर्ती और शिवम मावी, ये तीनों इंडियन जो है तीनों बेस्ट पर अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं दोस्तों, तीनों को जरूर शामिल किया जाएगा। चलिए हॉट पिक में दोनों टीम्स के कौन कौन है आपको बताता हूँ। हॉट पिक्स में केकेआर की तरफ से मैं राणा जी ठीक है, दो मैचेस में परफॉर्म नहीं किया बट टच में है दोस्तों, बंदा टच में है, खेलेगा। नीतीश राणा को शामिल कर लो, राहुल त्रिपाठी को ले सकते हैं, आंद्रे रसेल को ले सकते हैं, पैट कमिंस को ले सकते हैं और वरुण चक्रवर्ती। ये पांच मेरी तरफ से हॉट पिक्स रहेंगे, क्योंकि देखिए ये है मेरा पिच के और कंडीशंस और फॉर्म के हिसाब से मैं इनको शामिल करूंगा। एक आध चेंज कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि पॉइंट्स का दिक्कत होता है, आपको पता ही है ड्रीम इलेवन में पॉइंट्स का प्रॉब्लम हो जाता है, तो एक आध चेंज मैं करने ही वाला हूँ। किसी को बिठा के किसी दूसरे को लेना पड़ेगा इसमें से। तो बी बेंगलोर की बात करते हैं तो देवदत्त पडिक्कल, विराट कोहली ओपनिंग पेयर में जरूर शामिल करूंगा, ठीक है। एबी डिविलियर्स को जरूर शामिल करूंगा, ग्लेन मैक्सवेल और हर्षल पटेल, और चाहे तो आप इसमें जेमिनसन को भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मैं उनको भी किसी ना किसी एक या दो टीम में भी शामिल जरूर करूंगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं ड्रीम इलेवन का विनिंग कॉम्बिनेशन क्रिएट करने में, जो कि एक हमें आ, अच्छा कॉम्बिनेशन जो कि विनिंग कॉम्बिनेशन क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ ड्रीम इलेवन के ऐप पे स्विच कर लेता हूँ। जैसे कि हर बार बताता हूँ, ये आप किसी भी आ, किसी भी ऐप पे लगा सकते हो दोस्तों टीम, क्योंकि अगर ड्रीम इलेवन पे बैठती है तो दूसरे टीम ऐप्स पे तो ज़रूर बैठने वाली है। तो चलिए कल का मुकाबला है, यहाँ पे दिख रहा है आपको, पहला ही मुकाबला है अभी तो यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाला मुकाबला है दोस्तों, ठीक है, ये वाला मुकाबला कोलकाता वर्सेस बेंगलोर, मतलब RCB vs KKR. तो इसको ओपन कर लेना है दोस्तों। चलो इसको मैंने ओपन कर लिया, ठीक है। यहाँ पे अलग अलग कॉन्टेस्ट दिख जाएंगे, बट सबसे पहले क्या करती है, कॉन्टेस्ट लगाने के लिए पहले क्रिएट टीम करना है, तो टीम क्रिएट करते हैं पहले। विकेट कीपर, बैट्समैन, ऑलराउंडर और बॉलर का एक अच्छा कॉम्बिनेशन हमें क्रिएट करना है दोस्तों, जो कि हमारे लिए विनिंग कॉम्बिनेशन साबित हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर से एज यूजुअल। तो सबसे पहले आते हैं, मेरे पास दो ऑप्शन है विकेट कीपर में, दोनों अच्छे हैं दोस्तों, दोनों अच्छे बेटर ऑप्शन है, जो कि है दिनेश कार्तिक और एबी डिविलियर्स। बट क्योंकि आपको पता ही है दिनेश कार्तिक आ रहे हैं पांचवें छठे पोजीशन पे खेलने को, तो उन पे हम अभी दाव नहीं लगाएंगे, एबीडी को हम नहीं छोड़ेंगे इस टीम में, तो एबीडी आ जाएंगे। अभी देखिए दोस्तों, इस टीम में मैं सारे के सारे बड़े प्लेयर कवर करने की कोशिश करने वाला हूं, इस वजह से शायद से गेंदबाजों में मैं थोड़ा सा एडजस्टमेंट करूं। तो देखिए कोहली ले लूंगा, मैक्सवेल ले लूंगा, राणा ले लूंगा, पडिक्कल ले लूंगा, मॉर्गन जरूरी नहीं है दोस्तों इस टीम में मेरे लिए, त्रिपाठी ले लूंगा। तो ये पांचों जो फॉर्म में है ना दोस्तों, सारे के सारे मैंने शामिल कर लिए। देखिए पॉइंट वाइज देखिए सारों ने 300 से ऊपर पॉइंट्स दिए दोस्तों। ओके, तो गिल भी आप चाहे तो त्रिपाठी की जगह गिल पे भी दाव लगा सकते हैं, बट मैं तो जाऊंगा इस टीम के लिए त्रिपाठी के साथ। मेरे पास पाटीदार का भी ऑप्शन है, बट अभी पांच बैट्समैन हो गए, छठा मुझे नहीं चाहिए अभी। ऑलराउंडर में जाऊंगा दोस्तों, आंद्रे रसेल को सिलेक्ट कर लूंगा, उनको मैं नहीं छोड़ने वाला हूं। और किसी भी टीम में आप मत छोड़िए दोस्तों, भले कैप्टन वाइस कैप्टन लगाना नहीं लगाना आपकी मर्जी। तो पैट कमिंस, हर्षल पटेल, ये दोनों गेंदबाज में मैं जरूर शामिल कर रहा हूँ, दोनों को शामिल कर रहा हूँ दोस्तों। और अभी देखिए दिक्कत हो गई, हो गई दिक्कत। तो चलिए मेरे पास कितने पॉइंट्स बचे, पंद्रह पॉइंट्स। प्लेयर कितने हो गए, नौ हो गए।
पंद्रह पॉइंट में मुझे दो प्लेयर लेने हैं दोस्तों जो कि नहीं है अवेलेबल, क्योंकि साढ़े सात पॉइंट में कोई नहीं आ रहा है, जो आ रहा है उसको कोई ले नहीं रहा, ठीक है। ऑलराउंडर में जाते साढ़े सात पॉइंट में कोई नहीं, बैट्समैन में जाते साढ़े सात पॉइंट में कोई नहीं, विकेट कीपर में जाते जिनको ले रहे हैं ऐसा कोई नहीं है, तो कुछ चेंज तो हमें करना पड़ेगा दोस्तों। चलिए तो चेंज क्या करना है आपको दिखाता हूँ, आप कर लीजिए चेंज नीतीश राणा को। राणा जी को मैं शामिल नहीं कर रहा हूँ अभी क्योंकि पॉइंट्स की दिक्कत हो गई मुझे। और मुझे देखिए अब क्या होगा, अब देखिए तीन प्लेयर मेरे बढ़ेंगे और तीनों की तीनों रहेंगे आठ पॉइंट्स वाले, पर उसमें भी जो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं मैं उनको ही शामिल करूंगा। ऐसा नहीं कि एट पॉइंट्स में कोई भी मिल रहा है तो मैं शामिल कर लूँ। अभी थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना है दोस्तों, क्योंकि इस टीम में मुझे एबीडी, मैक्सवेल, विराट कोहली, पडिक्कल इसी में से किसको भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने किस में थोड़ा सा एडजस्ट किया है, कोलकाता की टीम में, और यहाँ पे मेरे पास एट पॉइंट्स में आएंगे रजत पाटीदार, ठीक है। देन यहाँ पे एट पॉइंट्स में शाहबाज अहमद, तो यहाँ पे हो गए सात प्लेयर्स हो गए दोस्तों मेरे लिए, ठीक है। और यहाँ पे अभी एट पॉइंट्स में देखिए गेंदबाज आ जाएगा मेरे लिए शिवम मावी, ठीक है। तो बैंगलोर के सात प्लेयर हो गए, तो ये भी थोड़ा सा बैंगलोर की तरफ झुकता हुआ दिख रहा है दोस्तों। तो और भी थोड़े चेंजेस अगर आप कर सकते हैं तो ट्राई कर लेंगे। चलिए ट्राई करते हैं थोड़ा चेंज। मैं त्रिपाठी को भी हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। त्रिपाठी को हटा के करेंगे क्या हम, सॉरी त्रिपाठी को नहीं हटाना है दोस्तों, ये तो के के आर के है। आ, तो यहाँ पे बैंगलोर के सात प्लेयर हो गए दोस्तों। तो ये टीम जो है दोस्तों थोड़ा बैंगलोर की तरफ झुकती हुई नजर आ रही है, पर चलिए प्रीव्यू कर लेते हैं कि टीम कैसी है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों मेरे ख्याल से आ, ये टीम में हम ये ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि परफॉर्म करने वाले प्लेयर चाहिए दोस्तों, टीम मैटर नहीं करती है। बट ट्राई तो हम हर बार संतुलित टीम बनाने का करते हैं कि दोनों टीम का अच्छा कॉम्बिनेशन रहे, जैसे कि एक टीम का छः और एक टीम का पाँच तो होने ही वाला है। पर यहाँ पे और एक प्लेयर की दिक्कत हो गई, बट ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि ये बुरा ही रहने वाला है मेरे ख्याल से। देखिए कवर, देखिए मुझे कवर करने थे साढ़े बड़े प्लेयर्स, तो एबीडी कवर हो गए, मैक्सवेल कवर हो गए, देखिए कोहली कवर हो गए, मेरे पडिक्कल कवर हो गए, रसेल कवर हो गए, पट, पैट कमिंस कवर हो गए, हर्षल पटेल कवर हो गए। तो इनके लिए थोड़े बहुत चेंजेस तो कर सकते हैं हम। त्रिपाठी भी मैं अभी बड़ा ही बोलूंगा दोस्तों, परफॉर्म बहुत बढ़िया कर रहा है वो। तो ठीक है, क्या क्या आया मेरे लिए, पाटीदार जो कि थर्टी प्लस स्कोर बना रहे दो मैचेस से, अहमद जो कि एक आध विकेट भी चटका रहे, बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, ऑलराउंडर है दोस्तों, और शिवम मावी जो कि काफ़ी इंप्रेसिव गेंदबाजी कर रहे हैं। तो देखिए ये तीनों को मैंने एडजस्ट किया तो मेरे सारे बड़े प्लेयर्स बैठ गए।
ठीक है, तो सबसे अच्छी टीम दिखती है दोस्तों। ठीक है कि आप बोलेंगे कि थोड़ा सा बैंगलोर की तरफ से चला गया, सात प्लेयर्स हो गए, तो चलिए आपको ये नहीं चाहिए तो आप किसको ड्रॉप कर सकते हैं, यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं आप आ, जो थोड़ा बड़ा रिस्क हो सकता है पडिक्कल को, और आप छः पाँच का कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। तो देखिए ये बन जाएगा, यहाँ पे राणा जी आ जाएंगे, कौन गया, पडिक्कल गया, बट ये ज़्यादा बड़ा रिस्क है दोस्तों, सात चार से बड़ा तो रिस्क ये है क्योंकि पडिक्कल ज़्यादा अच्छी फॉर्म में है और राणा जी से बड़ा स्कोर तो बना रहे हैं, सेंचुरी भी लगा चुके हैं, अगर कल और अच्छा खेल जाए तो दिक्कत हो जाएगी। इसी वजह से ये भी कॉम्बिनेशन आप ट्राई कर ही सकते हैं कहाँ पे, बट वो कॉम्बिनेशन ज़्यादा बेटर है दोस्तों। तो चलिए ये एक टीम बन गई, ओके ये टीम बन गई दोस्तों। तो इसमें कप्तान वाइस कप्तान के लिए किसके साथ जाएंगे, देखिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, ऐसा प्लेयर हमें ढूंढना है जो कि रुक के खेलेगा, जल्दबाजी नहीं करेगा, तो वही हमारे लिए काम आने वाला है दोस्तों, क्योंकि वो ही प्लेयर है कि कप्तान वाइस कैप्टन के लिए अच्छा रहेगा। तो देखिए कोहली एक सबसे बेटर ऑप्शन है, बीडी ऑप्शन है, मैक्सवेल ऑप्शन है, ठीक है, ये तीन सबसे बेटर, राणा जी ऑप्शन है, पडिक्कल आपके पास वाइस कैप्टन के लिए ऑप्शन है या फिर कैप्टन भी आप जा सकते हैं, बट पडिक्कल में मोस्टली वाइस कैप्टन के लिए जाऊंगा दोस्तों। तो कोहली और राणा पे मैं यहाँ पे दाव खेलूंगा। पडिक्कल अगर रहते तो ओपनिंग पेयर पे भी मैं जा सकता था, तो कोहली राणा फिर राणा कोहली, <clears throat> ऐसा आप जरूर ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। और एक आप क्या कंसिडर कर सकते हैं कि सामने वाली टीम का बॉलिंग अटैक कैसा है। तो देखिए अभी राणा जी और गिल जब ओपनिंग को आते सामने से गेंद कौन लेके आएगा, हर्षल पटेल जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में है, मोस्टली काइल जेमिनसन या फिर सिराज, तीनों के तीनों पक्के अच्छे गेंदबाज है दोस्तों। तो पावर प्ले में एक आध विकेट पड़ने के चांसेस तो है ही, तो मैं वो कंसिडर करके चल रहा हूँ कि पावर प्ले में मैं गिल को आउट होता हुआ देख रहा हूँ और नीतीश राणा अच्छा खेलेंगे, तो इस वजह से मैं उन पर भरोसा रख रहा हूँ। वाइस कैप्टन के लिए ज़्यादा भरोसा रखूंगा, कप्तान रहेंगे मेरे लिए विराट कोहली इस टीम में, क्योंकि केकेआर की तरफ से जो आ रहे गेंदबाजी लेके पैट कमिंस हुए, प्रसिद्ध कृष्णा हुए, ये पावर प्ले में ज़्यादा विकेट्स नहीं निकाल पा रहे, ठीक है। और कोहली अच्छे फॉर्म में दोस्तों, ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं कर पा रहे, बट मेरे ख्याल से कल उनकी बैट से अच्छे रन्स निकलने वाले। तो चलिए सेव कर लेता हूँ। और ऑप्शंस कौन कौन है अपने पास, आ, आपके पास है एबीडी ऑप्शन है, then Maxwell option है, then Padikkal option है, इनको भी आप जरूर ट्राई कर सकते हैं, बट अलग अलग टीम्स में। चलिए दूसरा टीम क्रिएट करते हैं, जहाँ पे अभी मैं सरप्राइज करूंगा थोड़ा सा, कार्तिक को लूंगा मैं, एबीडी को ड्रॉप कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। कोहली, मैक्सवेल, पडिक्कल, अभी यहाँ पे गिल की जगह राणा ले लीजिए, त्रिपाठी को शामिल कर सकते हैं, ठीक है। ऑलराउंडर में जाता हूँ, रसेल को शामिल करता हूँ, अभी मैं अहमद के साथ नहीं जा रहा हूँ। कमिंस और हर्षल पटेल मैं दोनों को जरूर शामिल रख रहा हूँ। यहाँ पे मैं काइल जेमिनसन के साथ चला जा रहा हूँ दोस्तों। मेरे पास पॉइंट्स है, अभी दिक्कत नहीं, क्योंकि दस पॉइंट्स का मैंने एक प्लेयर निकाला है, उनकी जगह मैं दो अच्छे प्लेयर्स को ले सकता हूँ। तो काइल जेमिनसन आ गए मेरे लिए यहाँ पे, और मेरे लिए आ गए यहाँ पे वरुण चक्रवर्ती। तो देखिए ये काफ़ी अच्छा पर ये भी होगा दोस्तों, क्योंकि वरुण चक्रवर्ती भी अच्छी गेंदबाजी करे। अगर उनके पॉइंट्स देखे पिछले मैच में भले ही विकेट नहीं निकाल पाए, बट उसके देखिए पिछले में 64, 64 मतलब 62, दो पॉइंट्स, दो दो विकेट, एक विकेट, तो अच्छा ही परफॉर्मेंस इनका रहा है दोस्तों। तो मेरे ख्याल से ये अच्छा पिक हो गया। कल का मैदान जो है उनके काम का है दोस्तों। तो ठीक है, ये चार गेंदबाज मैंने लिए दोस्तों। यहाँ पे ऑलराउंडर सिर्फ आंद्रे रसेल को शामिल किया, अहमद को शामिल नहीं किया, सामस को नहीं किया, बाकी तो मुझे नहीं लग रहा। बेन कटिंग को शामिल नहीं कर रही है दोस्तों कोलकाता, एक अच्छे प्लेयर है बट अभी तक तो उनको चांस नहीं मिला है। अगर चांस मिलता है तो मैं कहीं पे शामिल कर लूंगा उनको। तो कोहली देखिए, मैक्सवेल देखिए, पड्डिकल आ गए, गिल आ गए इस टीम में और त्रिपाठी आ गए। यहाँ पे कौन गया, राणा जी को बिठाया। ठीक है, पिछले इसमें भी आप पड्डिकल को बिठा रहे, इसमें राणा को बिठा रहे, इसमें पड्डिकल ही हो गए। ठीक है, चेंजेस देखिए क्या हुआ है मेरे लिए। कार्तिक भी है दोस्तों, जैसे कि एबीडी भी नीचे ही खेलने आता है, कार्तिक भी नीचे ही खेलने आता है, तो पता नहीं दोनों में से कोई अच्छा चल जाएगा, बट दोनों का दोनों अच्छे प्लेयर है दोस्तों। देखिए एबीडी तो ज़्यादा बेटर है ही कार्तिक से, बट क्योंकि एबीडी के ऊपर जो खेलने वाले हैं जैसे कोहली हुआ, पडिक्कल हुआ, मैक्सवेल हुआ और रजत हुआ, तो ये ज़्यादा खेल रहे हैं दोस्तों आजकल, तो उनको चांसेस तभी मिलेगा जब ये चारों में से तीन जल्दी आउट हो जाए। ठीक है, तो फिर प्रेशर में वो आएंगे। बट अगर कार्तिक की बात की जाए, कार्तिक ऑलरेडी प्रेशर में आ रहे हैं, इनका बल्लेबाजी कुछ इतना अच्छा चल नहीं रहा, चार पाँच नंबर पे आ रहे हैं, तो इनकी बैटिंग ज़्यादा आ रही है दोस्तों एज कंपेयर टू एबीडी, तो इस वजह से इस टीम में उनको शामिल कर सकते हैं हम। तो यहाँ पे देखिए और चेंजेस क्या हो गए, मेरे लिए जेमिनसन हो गए, वरुण चक्रवर्ती हो गए, तो सिर्फ एक एबीडी कौन गया मेरे लिए, एक एबीडी को निकाला मैंने। ठीक है, तो उनकी जगह मैं ये इतने चेंजेस कर पाया। देखिए वरुण चक्रवर्ती मेरे पिछले टीम में नहीं थे, जेमिनसन नहीं थे, क्योंकि इनके पॉइंट्स ही नहीं बैठ रहे थे, मुझे आठ आठ प्लेयर्स के अच्छे प्लेयर्स उठाने पड़े, आठ आठ पॉइंट्स के अच्छे प्लेयर्स उठाने पड़े जो मैंने उठाए। तो यहाँ पे ये एक और अच्छा बेटर कॉम्बिनेशन दिखता है दोस्तों। एबीडी को मैंने हटाया बट कार्तिक पे भरोसा रखा है, कार्तिक भी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं दोस्तों, आपको पता ही है। तो चलिए उसको सेव करते हैं। अभी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं जाऊँगा, वाइस कैप्टन त्रिपाठी और कैप्टन मैं पडिक्कल को लगाऊंगा इस टीम के लिए। ठीक है, तो इसको सेव कर लेते हैं, तीसरा कॉम्बिनेशन करते हैं। आ, इसमें देखिए दोस्तों वापस चलते हैं, मैं टीम्स पे चलता हूँ, इसमें और भी कॉम्बिनेशन आपको बना के दिखा देता हूँ, वो मैंने नहीं दिखाया अभी। तो चलिए यहाँ पे क्या मैंने बनाया, या फिर आप जाइए चलो त्रिपाठी और वाइस कैप्टन पडिक्कल को भी लगा सकते हैं, या फिर आप कोहली को तो ट्राई कर ही लिया मैंने यहाँ पे। ठीक है, तो आप जा सकते हैं मैक्सवेल कैप्टन वाइस कैप्टन किसके साथ जा सकते हैं, त्रिपाठी के साथ, या फिर वाइस कैप्टन आप गिल को भी लगा सकते हैं। ये अच्छे इसमें ज़्यादा कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा प्लेयर्स मैं ले पाया हूँ। ठीक है, तो इसी वजह से मल्टीपल कॉम्बिनेशन आप ट्राई कर सकते हैं। गिल भी अभी फॉर्म में आ रहे हैं, त्रिपाठी फॉर्म में है, तो इन पे हम दाव जरूर लगा सकते हैं। मैक्सवेल है, पडिक्कल, ये दोनों एक टीम के आ जाएंगे, इस वजह से मैं इन पे दाव नहीं लगा रहा हूँ। कार्तिक पे मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इस टीम में दाव नहीं लगा रहा हूँ दोस्तों। सबसे अच्छा क्या कॉम्बिनेशन बोल रहा हूँ मैं आपको, पडिक्कल और त्रिपाठी, तो ये रहेंगे दोस्तों।
ठीक है, तीसरा टीम क्रिएट करके देख रहा हूँ। चलिए तीसरे टीम में हम कार्तिक एबीडी एबीडी को लेते हैं। अभी यहाँ पे मैं मैक्सवेल को शामिल नहीं करूंगा, राणा रहेंगे, पडिक्कल रहेंगे। ठीक है, मॉर्गन फिर से मैं कहीं पे शामिल नहीं कर पा रहा हूँ दोस्तों। अगर चाहिए तो मैं त्रिपाठी को इस टीम में से ड्रॉप कर रहा हूँ, मॉर्गन को निकाल रहा हूँ, ले रहा हूँ, पाटीदार को शामिल कर रहा हूँ। पाटीदार भी देखिए पिछले दो मैचेस में, दोनों मैच में ड्रीम टीम का भी हिस्सा है, फोर्टी फाइव फिफ्टी वन पॉइंट्स दिए, तो ये भी अच्छा खेल सकते हैं दोस्तों। रसेल को मैं कहीं पे भी ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ, जैसे कि मैंने बोला। कमिंस आ गए, हर्षल पटेल आ गए, ये भी दोनों मेरे मेन बेस बॉलर में रहेंगे दोस्तों। अभी देखिए यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा को ले लूंगा मैं, और एट पॉइंट्स में मेरे लिए यहाँ पे यहाँ पे कौन आया, मावी आ सकता है। आ, फिर तो और किसी को ज्वाइन नहीं कर रहे तो मैं उससे अच्छा कि शाहबाज अहमद पे जाऊँ। ठीक है, ये रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे किसको हटाया मैंने, ग्लेन मैक्सवेल को हटाया। तो टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए इन कौन कर दिया मैंने, राणा इन कर दिया जो कि अच्छे फॉर्म में है और मेरे ख्याल से कल खेलेगा। मॉर्गन साहब एक तुक्का है दोस्तों, मुझे मतलब पता नहीं मॉर्गन इतना फॉर्म में नजर नहीं आ रहा है, बट किसी टीम में तो उनको लेना बनता है। अगर खेलते हैं तो कोई ना कोई टीम में अच्छा ज़रूर कहेंगे। यहाँ पे अहमद आ गए दोस्तों, बॉलिंग में एक प्रसिद्ध कृष्णा आ गए। तो ये चार चेंजेस मैंने इस टीम में किए। बेस प्लेयर कौन थे मेरे, बेस प्लेयर को मैंने शामिल रखा रसेल, एबीडी यहाँ पे आ गए मेरे बेस प्लेयर ही एबीडी, बट पॉइंट की वजह से मैंने चेंज किया था। कमिंस, हर्षल पटेल ये बेस प्लेयर है जिनको मैंने चेंज नहीं किया। पडिक्कल और राणा में से एक को मैं शामिल कर रहा था दोनों टीम में, अभी देखिए इस टीम में दोनों को शामिल कर लिया। तो दोनों ओपनिंग कर रहे हैं, लेफ्ट हैंडर्स बैट्समैन है दोस्तों, जो कि ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं अपनी अपनी टीम के लिए। तो इन दोनों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, तो ये बन गई दोस्तों एक टीम। थर्ड टीम जो है तो कंटिन्यू करता हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ऑप्शन क्या है आपके पास, देखिए यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन है कैप्टन के लिए जा सकते हैं आप एबीडी को, या फिर चलिए आंद्रे रसल को कप्तान बना दीजिए, वाइस कैप्टन जाइए एबीडी पे। ठीक है, ये एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है। या फिर कप्तान एबीडी पे जाइए, वाइस कप्तान रसेल पे जाइए। अब रसेल जो है दोस्तों गेंद बल्लेबाजी आ गए है, फॉर्म में है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं, टच में नजर आ रहे हैं, बट गेंदबाजी उनको दी नहीं जा रही है। गेंदबाजी अगर मिल जाए ना दोस्तों एक दो विकेट तो वहां पे भी चटका सकते हैं। इसी वजह से अगर इनको कप्तान बनाए तो और भी बेटर हो जाएगा। वाइस कैप्टन एबीडी, एबीडी भी देखिए बैटिंग तो करते ही है, थोड़ा नीचे के इसमें आते हैं तो कितनी गेंदें मिलेंगी खेलने को पता नहीं, बट टच में है दोस्तों, जब भी खेलते हैं अच्छा खेलते हैं, और कीपिंग भी कर रहे हैं तो कीपिंग में भी कैचेस के पॉइंट्स उनको एक्स्ट्रा मिल जाते हैं दोस्तों, तो वहाँ पर भी हमें फ़ायदा रहेगा। तो ये रहेगा आपके लिए इस टीम के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन का कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों तीन टीम्स मैंने दिखा दी, अगर चेंजेस होते हैं तो जरूर मैं Telegram पे शेयर करूंगा। चलिए अभी एक माई इलेवन सर्कल की टीम दिखाऊंगा जो कि ज़्यादा फ्लेक्सिबल रहेगी, सारे के सारे यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएंगे, कोई दिक्कत ही नहीं। तो यहाँ पे हम पिच के हिसाब से टीम बना सकते हैं दोस्तों, पॉइंट्स के हिसाब से नहीं, पिच के और जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से। यहाँ पे पॉइंट्स का दिक्कत नहीं है दोस्तों, ये एक बढ़िया है। तो ठीक है, कोलकाता बेंगलोर पे जाएंगे। यहाँ पे मुझे पॉइंट्स देखने की जरूरत नहीं है, मुझे प्लेयर देखना है, उनका परफॉर्मेंस देखना है। तो चलिए कल रशीद खान है दोस्तों, रशीद खान से मैं हारा हुआ, रशीद खान से ही हारा हूँ सिर्फ आज तक, बाकी सबको मैंने हराया है।
तो ठीक है, चलिए एबीडी यहाँ पे मेरे लिए आ जाएंगे दोस्तों। अभी देखिए बैट्समैन तो सारे आ जाएंगे, पड्डेगाल आ जाएगा, त्रिपाठी आ जाएंगे, राणा आ जाएंगे, गिल को नहीं लूंगा मैं अभी इसमें, ठीक है ठीक है। इसमें मैं एक्स्ट्रा ऑलराउंडर लेता हूँ, मैक्सवेल रहेंगे, आंद्रे रसेल रहेंगे, अहमद सुंदर, शाकिब, नरीन, क्रिस्टियन। नरीन अगर खेलते हैं दोस्तों तो चलिए मैं नरीन के साथ जाता हूँ अगर कल है तो, क्योंकि ये ट्रैक स्पिनिंग है दोस्तों, विकेट टेकिंग ऑप्शन है हमारे पास नरीन भी, और ज़रूरत पड़ने पे बैटिंग भी कर सकते हो। तो चलिए इस टीम में मैं नरीन के साथ जाता हूँ। हर्षल पटेल, पैट कमिंस वैसे ही शामिल है मेरे टीम में, जेमिनसन, प्रसिद्ध कृष्णा, मोहम्मद सिराज के साथ मैं इस टीम में जाऊँगा। चलिए सिराज को मैंने कहीं शामिल नहीं किया था, आप इन किसी को भी शामिल कर सकते हैं दोस्तों। मैं सिराज के साथ जा रहा हूँ इस टीम में, क्योंकि पहले टीम में तो मैंने शामिल नहीं किया था, बट अच्छे प्लेयर है दोस्तों, विकेट टेकिंग एबिलिटीज़ बहुत है उनके पास, बहुत अच्छे यॉर्कर एग्जीक्यूट कर रहे हैं आजकल। सिर्फ इतना है कि विकेट्स नहीं मिल रही है, क्योंकि बैट्समैन डिफेंड कर रहा है, रन नहीं निकाल पा रहा है, बट विकेट नहीं मिल रही, दिक्कत यही है। बाकी गेंदबाजी काफ़ी बेटर कर रहे हैं। तो हर्षल पटेल, कमिंस तो मैं हर टीम में रख रहा हूँ। एक जो चेंजेस कर रहा हूँ, इधर आप जेमिनसन के साथ जा सकते, कृष्णा के साथ जा सकते, वरुण चक्रवर्ती मैंने पहले ही टीम में लिया है, तो मोहम्मद सिराज, ये चार में से किसी एक को ही आप ट्राई कीजिए, बाकी चेंजेस मत कीजिए, ठीक है। तो टीम प्रीव्यू करते हैं। देखिए यहाँ पे सब आ गए मेरे लिए, एबीडी आ गए, कोहली आ गए, पडिक्कल आ गए, त्रिपाठी आ गए, नीतीश राणा, ठीक है, आंद्रे रसेल और सुनील नरीन, दो चेंज, दो ऑलराउंडर मुझे केकेआर की तरफ से आए। ग्लेन मैक्सवेल को बॉलिंग नहीं मिल रही, बट वो ऑलराउंडर है, आपको पता ही है, उनको मैंने शामिल किया। हर्षल पटेल, पैट कमिंस, इन दोनों को शामिल रखना है। मोहम्मद सिराज की जगह आप जेमिनसन के भी साथ जा सकते हैं, या फिर प्रसिद्ध कृष्णा और वरुण चक्रवर्ती के साथ भी जा सकते हैं। बट मैंने किसको यहाँ पे सिलेक्ट किया, सिराज को, कि मुझे लग रहा है कल सिराज का बॉलिंग अच्छा होने वाला है। बट आ, कल का पिच ज़्यादा थोड़ा बॉलिंग फ्रेंडली है दोस्तों, एक्स्ट्रा बॉलिंग फ्रेंडली है, तो सारे बॉलर्स को विकेट टेकिंग चांसेस ज़्यादा है। तो चलिए इसमें कप्तान, वाइस कप्तान के लिए मैं जाऊँगा। अभी कप्तान में ले फिर से मैं कोहली के साथ जाना चाहूँगा। चलिए वाइस कैप्टन ओपनिंग पेयर पे लगा देता हूँ दोस्तों। आ, मैंने तो आपको बाकी कॉम्बिनेशन दिखाई दिए, यहाँ पे जस्ट मैं ट्राई कर रहा हूँ कि ओपनिंग पेयर जो है मेरे ख्याल से अच्छा खेल पाएगा, क्योंकि इनके पास विकेट टेकिंग एबिलिटीज़ तो है, जैसे कि पैट कमिंस है, प्रसिद्ध कृष्णा, बट इतना अच्छा पावर प्ले में नहीं कर रहे। तो पावर प्ले में अगर विकेट लेस रहती दोस्तों आरसीबी, तो मतलब दोनों बीस बीस तीस तीस रन तो बनाने ही वाले और बाकी तो सेट हो गए, तो पता ही है आपको कितना अच्छा परफॉर्म दोनों कर रहे हैं। तो चलिए मैंने कप्तान दोनों ओपनिंग पेयर पे इसमें सेव कर दिया, ठीक है दोस्तों। और अलग अलग कॉन्टेस्ट यहाँ पे आप लगा सकते हैं। बाकी तो I think so, I hope आपको प्रेडिक्शंस अच्छे लगे होंगे, टीम्स आपके लिए कुछ सही जाए, ऑल the best आपके लिए, ज़रूर अच्छा होगा दोस्तों, अच्छा विनिंग आपके लिए होने वाला है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ। तो चलिए, thank you.